हिंद भारत, आपकी अपनी आवाज।
नमस्कार, मैं योगेश शर्मा। अफगानिस्तान में दो दशक बाद दूसरी बार कायम हुए तालिबान राज में महिलाओं, बच्चों के मानवाधिकारों के हनन, तालिबान लड़ाकों की क्रूरता के बीच वैश्विक समुदायों में नए सिरे से तालिबान पर प्रतिबंध लगाने की आवाज़ें उठने लगी हैं। कुछ देश तो पाकिस्तान पर भी प्रतिबंध की मांग कर रहे हैं, क्योंकि इमरान सरकार खुलकर तालिबान राज की तरफदारी करती हुई दिख रही है। तो ऐसे में ही इमरान के ही एक करीबी गृह मंत्री शेख रशीद ने अफगानिस्तान में तालिबान राज की मदद की बात दोहराई है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि तालिबान शासित अफगानिस्तान हमारा भाई, हम दुनिया की परवाह किए बगैर अपने पड़ोसी की मदद जारी रखेंगे। शेख रशीद का ये खुला बयान तब आया जब अमेरिका लगातार इमरान सरकार पर दबाव बनाए हुए है कि जब तक शेष दुनिया तालिबान सरकार को मान्यता नहीं देती तब तक पाकिस्तान भी इंतजार करे। बता दें कि पाकिस्तान का तालिबान प्रेम किसी से छिपा नहीं है। भूलना नहीं चाहिए कि काबुल पर अगस्त में तालिबान के कब्जे के बाद से ही पाकिस्तान लगातार नई तालिबान सरकार को मान्यता देने की पैरोकारी कर रहा है और इसके साथ ही अफगानिस्तान को मानवीय आधार पर मदद की बात भी उठा रहा है। यही नहीं, तालिबान सरकार को आर्थिक स्तर पर दिवालिया होने से बचाने के लिए विकास की मदद में भी आर्थिक मदद मुहैया कराने की बात कर रहा है। इस लिहाज से देखें तो तालिबान राज की वापसी के साथ ही पाकिस्तान की विदेश नीति ही अफगानिस्तान उस पर तालिबान राज पर केंद्रित होकर रह गई है। ये आलम तब है जब अधिकांश देशों ने तालिबान सरकार से बातचीत के बाद मानवीय मदद की संभावना पर बात की है। इसके बावजूद अभी किसी भी बड़े देश ने अफगानिस्तान पर काबिज तालिबान की अंतरिम सरकार को मान्यता देने में हिचक ही प्रदर्शित की है। ऐसे में पाकिस्तान के गृह मंत्री शेख रशीद का बयान अहम हो जाता है। गौर करने वाली बात यह है कि इस बयान से शेख रशीद ने अमेरिका को ही चुनौती दे डाली है। बता दें कि जो बाइडन प्रशासन पाकिस्तान को आर्थिक मदद की बहाली फिर से करने के एवज में कुछ बातों पर स्पष्टता चाहता है। यह स्पष्टता अफगानिस्तान में तालिबान सरकार पर दबाव बनाने के लिए अमेरिका के कदमों पर है। फिर भी शेख रशीद ने दुनिया की परवाह किए बगैर अफगानिस्तान में तालिबान सरकार की मदद की बात कह दी है। जब अमेरिकी डिप्टी सेक्रेटरी वेंडी शर्मन के नेतृत्व में एक अमेरिकी प्रतिनिधिमंडल इस्लामाबाद दौरे पर है और वॉशिंगटन के कूटनीतिक सूत्रों के हवाले से पता चला है कि बाइडन प्रशासन पाकिस्तान से बातचीत में चार प्रमुख मुद्दों पर ही ध्यान केंद्रित कर रहा है। काबुल में तालिबान सरकार को मान्यता, अफगानिस्तान तक पहुंचे आतंकवाद रोधी सहयोग इसमें प्रमुख हैं। यही नहीं, अमेरिका नहीं चाहता कि पाकिस्तान अन्य देशों से पहले तालिबान सरकार को मान्यता नहीं दे। इसके बजाय अमेरिका चाहता है कि pakistan taliban सरकार को विवादास्पद मसलों पर अपना रवैया लचीला बनाने के लिए दबाव डाले। इसमें समावेशी सरकार का गठन, मानवाधिकार, लड़कियों की शिक्षा और महिलाओं को काम करने का अधिकार अहम है। तो इन मसलों पर खुलकर राय देने की बजाय पाकिस्तान की इमरान सरकार तालिबान की करतूतों पर पर्दा डालने का काम कर रही है।
फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Hind Bharat News.
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हिंद भारत। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।